वो 20 तारीख डेट है जिसमें इन सारे कन्विक्टेड को हैंग किया जाएगा।
तीन बार और फांसी दे चुके हैं। मैं जानना चाहता हूं मीडिया प्रेशर में भारत के संविधान के रहते हुए कितनी बार आप फांसी दोगे, कितनी बार मारोगे लोगों को?
बीस तारीख साढ़े पाँच बजे का ये फाइनल डेट होगा, क्योंकि अब ऐसा कोई रेमडी नहीं है, कोई सरकारी रेमडी नहीं है जो इस डेट को पोस्टपोन कराए।
नमस्कार, मैं हूं उषा कश्यप और आप देख रहे हैं Hindusthan Samachar का डिजिटल प्लेटफॉर्म HS news. सिर्फ पांच दिन, महज पांच दिन के बाद ये जो फंदा दोषियों के गले के बाहर लटकता हुआ आप देख रहे हैं ना, ये फंदा दोषियों के गले में होगा और जल्लाद इन्हें फांसी दे देगा। 20 मार्च सुबह साढ़े पांच बजे फांसी दी जाएगी और लगभग छह बजे ये जो दरिंदे हैं इस दुनिया को अलविदा कह जाएंगे। निर्भया के गुनहगारों के लिए फंदा लगभग तैयार है। अब लोगों को सिर्फ 20 मार्च का इंतजार है। 20 मार्च, और लोगों मैं इसलिए बोल रही हूं क्योंकि जब सन 2012 में ये केस हुआ था, संसद से लेकर सड़क तक कोहराम मच गया था, सभी लोग सड़कों पर आ गए थे। उन सभी लोगों ने संघर्ष किया और अब मंजिल, संघर्ष की जो मंजिल थी वो अब करीब है। महज पांच दिन फांसी में बचे हैं। निर्भया मामले में सभी दोषियों के पास कानूनी विकल्प खत्म होने के बाद दिल्ली की अदालत ने सभी के खिलाफ नया डेथ वारंट जारी किया, जो कि 20 मार्च है। इस नए डेथ वारंट के अनुसार सभी दोषियों को 20 मार्च सुबह साढ़े पांच बजे फांसी की सजा होगी। निर्भया के दोषियों की बेशक 3 मार्च को फांसी की सजा पर तामील नहीं हो पाई। पहले जो तीसरा डेथ वारंट जारी हुआ था वो 3 मार्च के लिए हुआ था, लेकिन फांसी नहीं हो पाई क्योंकि जो दोषी पवन गुप्ता की दया याचिका है वो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा खारिज नहीं हुई थी। खारिज होने के बाद दोषियों के पास सभी कानूनी विकल्प खत्म हो गए। एम एल शर्मा और AP singh जो कि दोषियों के वकील हैं, दोनों ही इस मामले को डिले करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। इस मामले में सुनवाई भी होनी है, पर जब भी दोषियों ने बचाव के लिए कोई कानूनी पैतरे अपनाए, कोई भी पैतरे हो, क्यूरेटिव पिटीशन हो, मर्सी पिटीशन हो, दया याचिका हो, बदले में कानूनी पेंच जरा ज्यादा ही टाइट हो गया और बदले में उन्हें कुछ नहीं मिला, सिर्फ खाली हाथ दोषी वापस लौटे। दोषियों का कोई भी पैतरा काम नहीं आया। जब चौथा डेथ वारंट जारी हुआ तो जानिए क्या बोली asha devi जो कि निर्भया की मां है, सीमा कुशवाहा जो कि निर्भया की पेरेंट्स की वकील है, और AP singh जो कि बचाव पक्ष के वकील हैं, जो कि दोषियों के वकील हैं।
सेल्फी डिसमिस करते समय फांसी दी, फिर उसके बाद रिव्यू पिटीशन फाइल करते समय रिव्यू पिटीशन जब डिसाइड की तब निर्भया गैंगरेप केस में चारों दोषियों को फांसी दी, फिर क्योरेटिव पिटीशन जब डिसमिस की तब चारों दोषियों को फांसी दी, अब उसके बाद मर्सी पिटीशन जब डिसमिस हुई तब फांसी दी गई, अब उसके बाद चौथा वारंट तीन बार और फांसी दे चुके हैं।
तीन बार और तीन बार और फांसी दे चुके हैं। मैं जानना चाहता हूं मीडिया प्रेशर में भारत के संविधान के रहते हुए कितनी बार आप फांसी दोगे, कितनी बार मारोगे लोगों को? ये आतंकवादी नहीं है, ये पढ़े लिखे हैं, जेल में सुधर रहे हैं, जेल में संभल रहे हैं, अपना सुधार कर रहे हैं, अपना परिवर्तन कर रहे हैं। जेल में रह के आपकी आवाजें, आपकी चीखें ये बता रही है कितना प्रेशर है। ये चौथा डेथ वारंट जारी किया है।
वो 20 तारीख डेट है जिसमें इन सारे कन्विक्टेड को हैंग किया जाएगा। जी जी बिल्कुल, मुझे बिल्कुल फाइनल लग रहा है ये टलेगा।
ये फाइनल लग रहा है कि
विक्टिम हम 20 तारीख को बनाएंगे, विक्टिम हम 20 तारीख को बनाएंगे। जब वो फांसी पे लटकाएंगे तब हम अपनी जीत जीत और खुशी जाहिर करेंगे।
आंटी, इस फैसले पर आप क्या प्रतिक्रिया है आपकी?
देखिए, ये ये जो आज नया डेट रेट जारी हुआ है, 20 तारीख साढ़े पाँच बजे का ये फाइनल डेट होगा, क्योंकि अब ऐसा कोई रेमडी नहीं है, कोई सरकारी रेमडी नहीं है जो इस डेट को पोस्टपोन कराए और फाइनली वो 20 तारीख को फांसी पे लटकेंगे। निर्भया को इंसाफ मिलेगा, देश के बच्चियों को इंसाफ मिलेगा, क्योंकि ये लड़ाई सिर्फ अब हमारी नहीं रही, ये इंसाफ भी हम सबका होगा, हमारे देश के बच्चियों को होगा, क्योंकि हमारे साथ साथ सारे लोगों ने इस इसका इंतजार किया है। खासकर एक समाज में संदेश जाएगा और लोगों का कानून पे भरोसा बना रहेगा।
तीन बार कानूनी दांव पेच में फांसी फंस चुकी है, लेकिन अब फांसी का फंसना जरा मुश्किल है। आज के लिए सिर्फ इतना ही, धन्यवाद।
देश और दुनिया से जुड़ी सभी प्रमुख खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। साथ ही हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।